हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। I hope कि आप सब लोग बहुत अच्छे से होंगे। आप सभी को नवरात्रि के पहले दिन की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। दोस्तों, सुबह सुबह सवा चार बजे का टाइम है और मैं आज चार बजे उठ गई थी, तो बेड छोड़ने और मुंह धोने में मुझे दस पंद्रह मिनट का टाइम लग गया। और अब जो है मैंने मुंह धो लिया तो थोड़ा सा फ्रेश फील कर रही हूँ। और सबसे पहले मैं जो है थोड़ा सा Meditation करती हूँ मॉर्निंग में उठ के चार बजे, तो वो मैं अभी कर रही हूँ Meditation. डीप Meditation तो नहीं करती हूँ मैं, लेकिन उठने के बाद जो है भगवान का ध्यान लगा लेती हूँ थोड़ी देर, और साथ में जो है मैं Pranayam कर लेती हूँ। और अगर टाइम होता है तो मैं जो है थोड़ा सा yoga भी साथ के साथ कर लेती हूँ। लेकिन आज जो है नवरात्रि का पहला दिन है, तो आज मेरे को बहुत सारा काम है। मुझे मंदिर भी साफ़ करना है, puja भी करनी है, कलश स्थापना करनी है। तो आज मैं जो है yoga स्किप कर रही हूँ क्योंकि आज मेरे पास ज़्यादा टाइम नहीं है yoga वगैरह करने का। तो उसके बाद जो है मैं आ गई थी किचन में, मैंने अन्नपूर्णा माता को प्रणाम किया और साथ के साथ मैंने अपने लिए थोड़ा सा गर्म पानी किया एक ग्लास, और वो मैंने बैठकर पिया क्योंकि मॉर्निंग में उठने के बाद एक ग्लास गर्म पानी पीने से बहुत हेल्थ बेनिफिट्स मिल जाते हैं। दोस्तों, मॉर्निंग में उठते ही मेरी आँखों को ना बिल्कुल चकाचक लाइट्स ना अच्छी नहीं लगती है, तो मैं ना घर, सारे घर की लाइट्स जो है ऑन नहीं करती हूँ उठते के साथ ही, क्योंकि थोड़ा सा ना मेरे को मंद रोशनी ही अच्छी लगती है इस टाइम। तो मेरी वीडियोस में ना ये उठते के साथ ही ना बिल्कुल थोड़ी सी लाइटिंग कम रहती है। तो अगर आप लोगों को ये पसंद नहीं आता तो प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा। और अगर जब मैं काम कर रही होती हूँ तो फिर धीरे धीरे जब काम करना स्टार्ट करती हूँ तो फिर मैं लाइट्स वगैरह ऑन करती हूँ। अदरवाइज़ उठते के साथ ही ना मेरे को बिल्कुल एकदम से लाइट्स वगैरह सारी ऑन करना मेरी आइज़ को ना सूदिंग नहीं लगता है। दोस्तों, यहाँ पर ना पाँच बजे से ऊपर का टाइम हो गया है और अब मैं जो है पहले झाड़ू पोछा लगा लेती हूँ, पूरे घर की थोड़ी सफाई कर लेती हूँ, क्योंकि आज मेरे को जो है मंदिर का भी काम है, तो इसलिए मैं आज सुबह सुबह ही झाड़ू पोछा लगा लेती हूँ। जबकि अभी अयाना और उसके पापा जो है सो रहे हैं। मैं ट्राई करूँगी कि ज़्यादा मैं आवाज़ ना करूँ काम करते हुए हो तो उनको डिस्टर्ब ना हो। तो अभी पहले मैं जो है हॉल, किचन और अयाना का रूम वगैरह साफ़ कर लेती हूँ और फिर उसके बाद जाऊँगी अपने बेडरूम में जहाँ पे मेरे हस्बैंड और अयाना सो रहे हैं।
घर वालों की नींद ख़राब ना हो इसलिए मैं ना सुबह सुबह नहीं लगाती हूँ झाड़ू पोछा। और अगर घर की सफाई ना हो तो फिर उससे पहले नहा भी नहीं सकते हैं, तो इसलिए मैं जब अयाना स्कूल चली जाती है तो उसके बाद ही फिर मेरा नहाना होता है। और झाड़ू पोछा तो मैं जब उसको उठा देती हूँ, ये लोग उठ जाते हैं तो तब लगा लेती हूँ, लेकिन जो है नहाना तो फिर उसके बाद ही हो पाता है। दोस्तों festival टाइम स्टार्ट हो चुका है और आज पहला नवरात्रा है। और festival टाइम में ना वैसे ही एक अलग रौनक लगी रहती है, मतलब घर में भी और घर के बाहर भी जाओ तो। और अब तो जो है दिवाली, फिर उसके बाद छठ पूजा, मतलब इनफैक्ट दिसंबर तक जो है काफ़ी रौनक रहती है। फिर प्रभात फेरी वगैरह भी स्टार्ट हो जाती है दिवाली के बाद। तो मतलब ये एक दो महीने ना बड़ी रौनक रहती है त्योहारों के टाइम पे, तो मुझे बड़ा अच्छा लगता है ये टाइम। मेरी ना सफाई हो चुकी थी और मैंने नहा भी लिया है और अब मैं आ गई हूँ किचन में। और ये ना हमारी उत्तराखंड की एक दाल होती है, वहाँ पे गहत बोलते हैं इसे और यहाँ पे इसे कुल्थ बोलते हैं। तो ये मैंने उबाल रखी थी, सुबह ही उबाल दी थी, तो इसको मैंने थोड़ा सा इसका पानी स्ट्रेन कर लिया है और ये मैं बनाने वाली हूँ आज इसके पराठे। इसकी रोटी या पराठे कुछ भी बना सकते हैं आप। रोटी बनाएंगे तो बाद में घी डाल के खा लो, या फिर पराठे टाइप तवे पे ही घी लगा के उस टाइप से भी बना सकते हैं। तो मैं तो इसको पराठे टाइप ही बनाऊँगी। अयाना भी खा लेती है तो कोई इशू नहीं है। मेन उसी का रहता है मुझे कि वो क्या खाएगी, बट उसको जो है स्कूल के लिए तो वो बोल रही थी कि मेरे को सैंडविच देना, तो उसके स्कूल के लिए मैं सैंडविच बना दूँगी और घर पे खाने के लिए मैं उसके लिए ये गहत का paratha बना दूँगी। तो सैंडविच तो मैं उसका आलू और प्याज वाला सिंपल सा बनाऊंगी। चीज़ वगैरह वैसे वो कम ही पसंद करती है, तो मैं चीज़ ना उसकी आ, आ, उसमें कम डालती हूँ सैंडविच वगैरह में। उसको ज़्यादा पसंद नहीं है चीज़, मैं बोलती हूँ उसे खाने के लिए क्योंकि थोड़ा सा फ़ैट होता है उसमें और बच्चों के लिए अच्छा होता है फ़ैट, बट वो इतना पसंद नहीं करती है चीज़, तो कम ही लाती हूँ फिर मैं, क्योंकि मैं और मेरे हस्बैंड तो वैसे ही चीज़ नहीं लेते हैं, तो उसके लिए लाती थी मैं, बट उसको भी इतना पसंद नहीं आता तो मैं अब कम ही लाती हूँ फिर। तो ये मैंने उसके लिए जो है पहले सैंडविच वगैरह रेडी कर लिए हैं, अब बस इन्हें सेकना रह गया है। अभी ना मैंने पूजा नहीं की है, मैंने सोचा पहले मैं जो है ब्रेकफास्ट और टिफ़िन वगैरह बना देती हूँ अयाना के लिए, क्योंकि अगर मैं पूजा करने लगी तो मुझे पूजा में थोड़ा सा टाइम लगेगा और मैं पूजा जो है बीच में छोड़ के इसका ब्रेकफास्ट बनाने नहीं आ सकती हूँ। तो इसलिए मैंने सोचा कि पहले मैं जो है ये किचन का काम निपटा लेती हूँ और फिर उसके बाद आराम से तसल्ली से फिर मैं अपनी पूजा भी कर लूँगी, क्योंकि फिर ना मेरा ध्यान यही रहेगा कि टाइम पता नहीं क्या हो रहा है, तो अयाना के स्कूल जाने का टाइम ना हो जाए, तो इसलिए पहले मैं यहाँ से फ्री हो जाती हूँ, फिर उसके बाद आराम से पूजा करूँगी।
दाल भी अच्छे से गल गई थी तो मैंने इसमें जो है नमक, मिर्च, हल्दी और जो हरी मिर्च होती है वो इसमें काट के डाल दी थी और इन सबको जो है अच्छे से मिक्स कर लिया था। और अब मैं जो है इनकी फिलिंग करूँगी तो उसके लिए मैंने जो है नॉर्मली जैसे हम पराठे के लिए आटा लेते हैं उसी तरीके से लोई ली और उसको थोड़ा सा मैं बेलूँगी और उसके अंदर मैंने जो है इसकी ये जो गहत की फिलिंग बनाई है ये मैं इसको फिल कर दूँगी और पराठों की तरह इनको फिर सेक लूँगी। बेसिकली ये वाली दाल ना हमारे यहाँ पे विंटर्स में खाई जाती है। विंटर्स के लिए ये बहुत अच्छी दाल मानी जाती है और इसको दाल तक, दाल की तरह भी बना सकते हैं। बहुत सारी तरीके से इनको, इसको बनाया जाता है। और तो मैं तो इसको जो है अभी मैंने कल रात को भिगो दी थी क्योंकि मैं हस्बैंड जो है इसका पानी पीते हैं आजकल, क्योंकि उनको बीच में स्टोन की प्रॉब्लम हो गई थी। तो ये स्टोन के लिए भी बहुत अच्छी दाल होती है, ये क्लियर कर देती है, जैसे किडनी स्टोन वगैरह जिनको प्रॉब्लम होती है तो वो ये गहत या फिर कुल्थ की दाल जो है इसका पानी पिएँ और इसकी दाल को फिर नॉर्मल दाल की तरह बना के खा लें तो ये बहुत मतलब बेनिफिशियल मानी जाती है किडनी स्टोन के लिए। तो स्कूल चली गई है रेडी होकर, उसका मैंने टिफ़िन रेडी कर दिया था और उसके भी बाल वाल वगैरह बना दिए थे। तो वो चली गई है स्कूल तो मैंने थोड़ा सा ये जो है गैस वगैरह साफ़ करी क्योंकि खाना वाना बनाने से जो है गैस थोड़ी फैल जाती है मतलब गंदी हो जाती है। तो वो मैंने पहले से थोड़ा सा कपड़ा मार के उसको साफ़ कर लिया और मेरा तो आज fast है तो मैंने तो खाना है नहीं और हस्बैंड के लिए मैंने जो है ब्रेकफास्ट बना दिया है। puja वगैरह करने के बाद जो है हमें अपनी इन लॉज़ के पास भी जाना है। मेरे सास ससुर जो है यहीं पे रहते हैं, ज़्यादा दूर नहीं रहते हैं तो हमें उनके पास जाना था। तो इसलिए भी मेरे को ये था कि मेरे को जल्दी जल्दी काम निपटाने थे आज क्योंकि फिर मेरे हस्बैंड का लॉगिन करने का टाइम भी हो जाएगा क्योंकि उनकी छुट्टी तो है नहीं ऑफिस की। तो हम उनसे मिलने के बाद जो है फिर आके वो अपना ऑफिस का काम करेंगे। तो मैंने जो है पहले मेरे कान के भी मैंने निकाल रखे थे तो मैंने वो भी पहने और थोड़ा सा सिंदूर वगैरह, बिंदी वगैरह ये सब लगाई और उसके बाद जो है मैं फिर puja करने के लिए बैठ गई। तो दोस्तों नवरात्रि का पहला दिन है तो पहले मुझे जो है पूरा मंदिर साफ़ करना था तो उसके लिए मैंने जो है सारा सामान हटाया मंदिर का और जो वॉश करने वाली चीज़ें थी मैं वो वो मैंने वॉश करी और उसके बाद जो है फिर मैंने अच्छे से पूरा मंदिर जो है और मंदिर की जो फ़ोटो वगैरह थी भगवान जी की उन सबको साफ़ करा और फिर पूरा मंदिर जो है वो साफ़ करा। फिर मैंने जो है अच्छे से बिछाया उस पर और एक एक फ़ोटो जो है वो लगाई और उसके बाद फिर जो आम के पत्ते थे उनको भी धो के लेके आई थी और जो कलश होता है उसमें लगाए ये आम के पत्ते। में ऐसे मुझे ना छोटे छोटे आम के पत्ते ही मिले थे कल। मैं ढूंढ रही थी थोड़े बड़े मिल जाए, बट जो बड़े वाले थे ना वो ख़राब हो रखे थे, तो इसलिए वो मैं फिर छोटे ही लाने पड़े। तो फिर मैंने कलश की स्थापना करी और दिया वगैरह जलाया और फिर पूजा वगैरह करी अच्छे से। और उसके बाद मेरा मंदिर जो है वो चमक गया था और बहुत अच्छा लगता है जब सुबह सुबह हम जो है इतनी एनर्जी के साथ पूजा वगैरह करते हैं तो एक अलग सी पॉजिटिविटी आती है घर में भी और हमारे मन में भी आती है। तो अच्छा लगता है ये त्योहारों में और ये नवरात्रि तो बहुत अच्छे सुकून देते हैं मुझे और आज मेरा व्रत है तो और अच्छा लग रहा है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय माता दी।